लोकसभा चुनाव की तैयारी, पूर्व सांसद मुंजारे जीतू पटवारी से मिले। सांसद ने दिखाई इतवारी नागपुर मेमू स्पेशल ट्रेन को हरी झंडी। चना व गेहूं उपार्जन के लिए गोदाम व मंडी स्तरीय उपार्जन केंद्र बनेंगे। भारतीय जनता पार्टी ने बुधवार को अधिकृत रूप से अपने प्रत्याशियों के नाम का ऐलान करते हुए बालाघाट सिवनी संसदीय क्षेत्र से भारती पारधी को अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया है। भाजपा द्वारा जारी दूसरी सूची में प्रदेश की शेष बची पांच सीटों पर उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की गई है, जिसमें भारती पारधी का भी नाम शामिल है। यह उल्लेखनीय है कि जबलपुर एक्सप्रेस ने बुधवार को ही यह प्रकाशित कर दिया था कि भारती पारधी ही भाजपा की उम्मीदवार होंगी। भारती पारधी पहले जिला पंचायत सदस्य रही हैं और वर्तमान में नगर पालिका बालाघाट में पार्षद हैं। पार्षद निर्वाचित होने के बाद उनका नाम तेजी से सामने आया था, परंतु भाजपा की अंदरूनी राजनीति के चलते वे अध्यक्ष रहने से वंचित रह गई थीं। आखिरकार लोकसभा चुनाव में पार्टी ने उन्हें अपना उम्मीदवार घोषित किया। यह पहला मौका है जब पार्टी ने किसी पार्षद स्तर की नेत्री को अपना उम्मीदवार बनाया है और यह पहला मौका है जब भारतीय जनता पार्टी ने किसी महिला को बालाघाट लोकसभा क्षेत्र से अपना प्रत्याशी घोषित किया है। आज भाजपा द्वारा अधिकृत रूप से प्रत्याशियों के नाम के ऐलान के बाद जबलपुर एक्सप्रेस की खबर की पुष्टि होती दिख रही है। लोकसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दलों ने तैयारी शुरू कर दी है। बालाघाट में भाजपा और कांग्रेस में प्रत्याशियों को लेकर ऊपापोह की स्थिति है। ऐसे में जिले से जुड़ी एक बड़ी खबर यह है कि पूर्व सांसद कंकर मुंजारे ने भोपाल में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी से मुलाकात की। इस दौरान पूर्व सांसद कंकर मुंजारे समर्थक भी मौजूद थे। इतवारी से बालाघाट गोंदिया चलने वाली पैसेंजर ट्रेन को बंद कर तेरह मार्च से नेताजी सुभाष चंद्र बोस इतवारी बालाघाट मेमू स्पेशल ट्रेन प्रारंभ की गई है। इस ट्रेन का शुभारंभ आज रेलवे स्टेशन बालाघाट में बालाघाट सिवनी क्षेत्र के सांसद डॉक्टर ढाल सिंह बिसेन द्वारा हरी झंडी दिखाकर किया गया। इस दौरान बालाघाट क्षेत्रीय विधायक अनुभा मुंजारे सहित रेलवे सलाहकार समिति के सदस्य व रेलवे के अधिकारी उपस्थित रहे।
पहले से ही हमारी ट्रेन संचालित थी, जो इतवारी बालाघाट के नाम से वाया गोंदिया होती थी।
पर चूंकि गोंदिया के बार बार प्रॉब्लम के कारण से इस ट्रेन को हमेशा लेट होती थी, इसके कारण से इसको रोक दिया था। गोंदिया की प्रॉब्लम को समझते हुए बालाघाट के लोगों को, यात्रियों को सुविधा मिले, इस दृष्टि से इसका मार्ग परिवर्तित करके बालाघाट से वारासिवनी, कटंगी, तिरोड़ी, तुमसर होके इतवारी पहुंचाना और इतवारी से इसी मार्ग से बालाघाट तक लाना। तो ये इससे हमारे बालाघाट के कटंगी, वारासिवनी, तिरोड़ी के सारे यात्रियों को उसका लाभ मिलेगा।
चरेगांव टिटवा के बीच ट्रक का टायर फटने से गाड़ी अनबैलेंस होकर पलट जाने से ट्रक में भरा चावल कट्टी बिखर गए। ट्रक क्रमांक सी जी शून्य चार एल जेड दो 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 पाँच लांजी निवासी लालू अग्रवाल की ट्रक में लांजी से चावल भरकर केवलारी जा रहा था। जाते वक्त टिटवा और चरेगांव के बीच यह हादसा हुआ। ट्रक पलटने से ड्राइवर बिट्टू बिसेन के हाथ में और शरीर में अंदरूनी चोटें आई हैं। हंड्रेड डायल से उपचार के लिए बिट्टू बिसेन को जिला चिकित्सालय बालाघाट ले जाया गया है। चरेगांव पुलिस के उप निरीक्षक गौरी शंकर देशमुख घटना स्थल पहुंचकर स्थल पंचनामा बनाकर विवेचना में लिया। कलेक्टर डॉक्टर गिरीश कुमार मिश्रा ने बुधवार को गेहूं, चना व सरसों उपार्जन की तैयारियों के मद्देनजर उपार्जन समिति की बैठक आयोजित की। बैठक में कहा कि गेहूं व चना उपार्जन के लिए सभी केंद्र गोदाम व मंडी स्तरीय ही बनाए जाएं। ज्ञात हो कि गेहूं उपार्जन के लिए अब तक सत्तासी सौ किसानों ने पंजीयन कराया है। पंजीयन के लिए सोलह मार्च अंतिम तारीख निर्धारित है, जबकि चना उपार्जन में अंतिम तारीख दस मार्च तक चार हजार किसानों ने पंजीयन कराया है। शासन द्वारा गेहूं उपार्जन के लिए दो हज़ार दो सौ पिछहत्तर रुपये समर्थन मूल्य निर्धारित किया है, जबकि एक सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल बोनस दिया जाएगा। चना उपार्जन के लिए पाँच हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये समर्थन मूल्य निर्धारित है। लालबर्रा जनपद पंचायत के अंतर्गत आने वाले ग्राम कोसमी में ग्राम पंचायत रटेगांव सरपंच श्रीमती वंदना बालकृष्ण बिसेन एवं ग्रामीणों के सहयोग से मोक्षधाम में भगवान शिव की प्रतिमा का अनावरण किया गया। इस संबंध में जानकारी देते हुए रटेगांव सरपंच श्रीमती वंदना बालकृष्ण बिसेन ने बताया कि पंद्रह अगस्त को ग्राम पंचायत में ध्वजारोहण करते समय उनके द्वारा संकल्प लिया गया था कि ग्राम कोसमी के मोक्षधाम में भगवान शिव की प्रतिमा स्थापित की जाएगी, जिसके लिए उन्होंने ग्रामीणों की सहयोग से तेरह मार्च को विधि विधान पूर्वक पूजन अर्चन कर भगवान भोलेनाथ की प्रतिमा स्थापित की है। इस प्रतिमा अनावरण कार्यक्रम में बड़ी संख्या में ग्रामीण जन भी उपस्थित रहे।
मध्य प्रदेश पुलिस पेंशनर संघ द्वारा बुधवार को कलेक्ट्रेट पहुंचकर महंगाई भत्ता दिए जाने व पुलिस कर्मचारियों को आयुष्मान योजना में शामिल करने सहित अन्य मांगों को लेकर मुख्यमंत्री के नाम कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा गया। इस संबंध में पुलिस पेंशनर संघ के अध्यक्ष उमेश चंद प्रजापति ने कहा कि हम अपनी मांगों को लेकर पूर्व में भी मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन दे चुके थे, लेकिन मांगों पर अमल नहीं किया गया। उन्होंने शासन प्रशासन को चेतावनी दी है कि शीघ्र मांगें पूरी नहीं हुई तो भूख हड़ताल व आंदोलन किया जाएगा।
पुलिस पेंशनर संघ जिला इकाई बालाघाट की ओर से मध्य प्रदेश शासन को, मुख्यमंत्री को कलेक्टर महोदय के माध्यम से ज्ञापन सौंपे हैं, जिसमें हमारी मांगे हैं कि धारा उनचास छः को पृथक किया जावे। दूसरी मांग है कि महंगाई भत्ता जो पिछले चार प्रतिशत नहीं दिए हैं और अभी केंद्र शासन द्वारा चार प्रतिशत और बढ़ा दिया गया है, कुल आठ प्रतिशत महंगाई भत्ता जो है दिया जावे। और पुलिस कर्मचारियों को जो आयुष्मान कार्ड में शामिल किया जाए।